नमस्कार, आप देख रहे हैं mj khabar। आपको याद होगा 2014 से पहले एक बड़ा आंदोलन हुआ काले धन को लेकर। इस आंदोलन में अन्ना हजारे और baba ramdev के साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र modi समेत सभी बीजेपी के नेताओं ने काले धन को एक बड़ा मुद्दा बनाकर वादा किया कि अगर देश में काला धन वापस आ जाए तो हर एक भारतीय के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख आ जाएंगे। लोगों ने यकीन किया, जमकर वोट डाले कि काला धन वापस आएगा तो देश की अर्थव्यवस्था के साथ साथ हमारी भी अर्थव्यवस्था में सुधार होगा। लेकिन हुआ क्या, आप सबको पता है। आप सोच रहे हैं कि आज फिर से काला धन, अन्ना हजारे, baba ramdev क्यों याद आ गए हैं, तो चलिए बताते हैं। सवाल उठता है कि जो नरेंद्र modi विदेशी बैंकों से काला धन लाने के नाम पर सत्ता में आए थे, उन्हीं के शासनकाल में swiss bank में धनराशि जमा करने का रिकॉर्ड बन गया है। चौंकिए मत, ये सच है। देश में कोरोना काल में जहां कई भारतीयों का रोजगार समाप्त हो गया, कई परिवार तो ऐसे थे जहां खाने पीने तक का संकट छा गया। लॉकडाउन में मध्यवर्गीय और गरीब परिवार को आर्थिक रूप से तोड़ कर रख दिया, तो भारतीय अर्थव्यवस्था को भी इस दौर में बड़ा झटका लगा। लेकिन एक ऐसा आंकड़ा सामने आया जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। स्विट्जरलैंड के केंद्रीय बैंक ने एक आंकड़ा जारी किया, उसके मुताबिक साल 2020 में swiss bank में सबसे ज़्यादा रकम भारतीयों और भारतीय कंपनियों के जमा हुए हैं। अब ये रकम 2.55 अरब स्विस फ्रैंक यानी 20,700 करोड़ रुपए से ज़्यादा हो गया है। यह आंकड़ा पिछले 13 वर्षों में सर्वाधिक है। इस मुद्दे पर सोशल मीडिया पर लोगों ने अन्ना हजारे और baba ramdev पर जमकर निशाना साधा है। सामाजिक कार्यकर्ता यश मेघवाल ने कहा, साल 2020 में swiss bank में जमा भारतीयों का काला धन 20,000 करोड़ रुपए बढ़ गया है। हैरत की बात है कि अन्ना हजारे और लाला रामदेव दोनों मुंह छुपा के बैठे हैं। सुखदेव सिंह नामक यूजर ने लिखा, modi है तो मुमकिन है। जब बेरोजगारी, लूट, महंगाई, झूठ, भ्रष्टाचार बढ़ रहा है तो swiss bank में धन को बढ़ना ही था। सेठ नामक यूजर ने लिखा है, अन्ना हजारे आप तो खुद ही गांधी विचारधारा के प्रबल समर्थक कहते थे। इंडिया अगेंस्ट करप्शन क्या हुआ, कुछ तो बोलिए अन्ना जी।
उमादत्त त्रिपाठी ने लिखा है, दुबक गए हैं अंधेरे के सियाही चादर में, कल तक जो सूरज निकलने की बात करते थे, आ गए हैं बाजारों में हिस्सा लेने, कल तक जो दलालों को बदलने की बात करते थे। अतुल सेठ ने कहा है, साहब हमें पता चला है कि हम लोगों के पंद्रह पंद्रह रुपये नेताजी लोग swiss bank में जमा कर आए आए हो साहब, ये बहुत नाइंसाफ़ी है, हम लोग सात साल से टकटकी लगाकर इंतज़ार कर रहे हैं। प्रदीप गुप्ता ने कहा, काले धन पर लंबे लंबे लेक्चर देने वाला फ्रॉड रामदेव कहाँ छुप गया अब। राजीव मीना ने लिखा है कि अन्ना हजारे रामदेव दोनों संगी थे, देश के लोग इनको पहचान नहीं पाए, इसी देश आज भुगत रहा है। लाला रामदेव तो कहा था कि पेट्रोल पैंतीस रुपये लीटर मिलेगा, आज पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये लीटर बिक रहा है, लेकिन ना अन्ना हजारे का मुँह खुला ना राम लाला रामदेव का। ये दोनों दोगले लोग हैं, भारत की जनता फंस गई है। एक यूज़र ने लिखा कि देश की जीडीपी का 10 प्रतिशत swiss bank में अपना भारत सच में महान है। जब से ये आंकड़ा आए लगातार जो है लोग जो है सरकार पे सवाल उठा रहे हैं। केंद्र के नरेंद्र modi सरकार काले धन पे ही सरकार बनाई, काले धन का प्रचार करके सरकार बनाई, कहा कि काला जब भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आएगी तो काला धन वापस आएगा, देश की अर्थव्यवस्था सुधरेगी। पर यहाँ तो उल्टा हुआ, काला धन आने के बजाय काला धन बढ़ गया। जो सत्तर सालों में नहीं हुआ वह अब हो गया। आप इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।